ये अव्यक्त इशारे अब बेहत की वैराग्य वृत्ति इमर्ज करो। दुसरी पॉइंट बेहत का वैराग्य तब आएगा जब अपने को बेहत की सेवा में बेजी रखेंगे। इसके लिए मास्टर ग्यान सुरियबन सकाश देने की सेवा करते रहो। यह सकाश देने की सेवा ही निरंतर कर सकते हो। इसमें तबियत की बात समय की बात नहीं है। तो दिन रात इस सेवा में लग जाओ। बेहत में जाने से हद की बाते आपे ही छूट जाएंगी। बेहत की सकाश से परिवर्तन होना फास्ट सेवा का रिजल्ट है। जाएंगी। बढ़ा